Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में Discuss करेंगे GEOTHERMAL ENERGY के बारे में कि GEOTHERMAL ENERGY क्या होता है, उसका यूज हम कहाँ करते हैं, उसका कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन वो कैसे बना होता है, फाइनली जानते हैं उसका वर्किंग, वो काम कैसे करता है। स्टूडेंट अगर चैनल में नए आए हुए तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि नए नए टॉपिक को हर दिन Discuss करते रहता हूँ। तो चलिए स्टूडेंट सबसे पहले समझ लेते हैं कि GEOTHERMAL ENERGY क्या होता है। GEOTHERMAL ENERGY को हम लोग भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। जियो का अर्थ होता है यहाँ पे अर्थ, और थर्मल का अर्थ होता है यहाँ पे गर्म, मीन्स हीट बोल सकते हैं, और एनर्जी का अर्थ होता है यहाँ पे ऊर्जा, मीन्स धरती के गर्म ऊर्जा के सहयोग से कोई एनर्जी को उत्पन्न करना यहाँ पे GEOTHERMAL ENERGY कहलाता है। तो चलिए इसे एक्सप्लेनेशन से समझते हैं कि GEOTHERMAL ENERGY क्या होता है। देख सकते हैं फर्स्ट पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि geothermal energy is thermal energy which is generate in the earth hot water या स्टीम ले सकते हैं and hot rock found a few miles beneath the earth surface and also high deeper surface of earth is called magma. Means कहने का मतलब है कि GEOTHERMAL ENERGY एक तरह का गर्म ऊर्जा है जो धरती के अंदर जनरेट होता है। और जो जैसे कि क्या क्या अंदर धरती के अंदर क्या जनरेट होता है, गर्म वाटर ले सकते हैं, मीन्स गर्म पानी ले सकते हैं, गर्म ये स्टीम ले सकते हैं, भाप ले सकते हैं, या कोई गर्म रॉक हो जो फाउंड होती है कि अर्थ के नीचे जो सरफेस होती है वहाँ पे काफ़ी अंदर में ये चीज़ को यहाँ पे मिलती है। और जो अगर उसके नीचे भी अगर हम चल जाएं, अगर हाई डीपर में चला जाए तो उस सरफेस को यहाँ पे मैग्मा कहा जाता है, जो धरती का बहुत ही गर्म भाग होता है। तो उसी चीज़ को हम यहाँ पे GEOTHERMAL ENERGY कहेंगे कि उसी के सहयोग से हम कोई एनर्जी को प्रोड्यूस करना, कोई इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करना धरती के गर्म ऊर्जा के सहयोग से, इसी को GEOTHERMAL ENERGY कहा जाता है। में लिखी हुई क्या है कि जब भूमिगत जल तप्त स्थलों के संपर्क में आता है, जब भूमिगत के जल स्थल में संपर्क में आता है तो क्या होती है, तो भाप का निर्माण होता है, मीन्स अंदर में गर्म स्टीम का निर्माण होता है। कभी कभी यह भाप चट्टानों के बीच में फंस जाता है, कभी कभी जो अंदर में पत्थर होते हैं उसके सहयोग से ही फंस जाता है, जो जल्दी से बाहर नहीं निकल पाता है, जो हमारा अर्थ का सरफेस के ऊपर, जहां इसका दाब अधिक हो जाता है, जिसके कारण बहुत दिन रहने से इसका जो दाब है बहुत ज़्यादा अधिक हो जाता है, जिसके कारण और भी हाई प्रेशर में आ जाता है। तब स्थलों को पाइप डालकर इस भाप को बाहर निकाल लिया जाता है और इस भाप का उपयोग टरबाइन को घुमाने में किया जाता है और टरबाइन को घुमाकर विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, जिसके सहयोग से हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। मीन्स कहने का मतलब है क्या है कि जैसे कि आपके सामने जो डायग्राम नज़र आ रहा है, इसमें जैसे कि ये क्या मैग्मा है जो धरती के अंदर बहुत अंदर में होती है, जो बहुत ही अंदर में गर्म ताप होती है बहुत ज़्यादा, और थोड़ी सी इसके ऊपर में सरफेस जो हीट सरफेस होती है, इसके जो ताप है धीरे धीरे निकलती है, जो थोड़ी सी गर्म होती है। और जैसे इससे थोड़ी सी ऊपर आते हैं तो यहाँ पर क्या होती है, GEOTHERMAL रिजर्वायर होती है सकते हैं, जो चट्टान होती है उसके बीच में जो पानी होती है, जो ताप लगती है तो गर्म हो जाती है, ताप लगने से जो गर्म होती है तो उसे हम लोग पाइप डाल के उसके सहयोग से स्टीम को निकालते हैं, जो अंदर में भाप बनते हैं, और उसको सहयोग से हम टरबाइन को घुमाते हैं और वहाँ से हम इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं। तो इसी को हम लोग GEOTHERMAL ENERGY कहते हैं और इसी तरह इसका उपयोग किया जाता है। अगर इसका यूजेस की बात करते हैं तो इसका यूज हम लोग करते हैं जनरेट दी इलेक्ट्रिसिटी, मीन्स इसके सहयोग से हम इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं और इसे उस क्षेत्र में यूज किया जाता है जहाँ पे इसकी जो स्थल है काफ़ी जो नज़दीक पड़ती है, कम से कम दो से पाँच किलोमीटर अंदर तक पाइप डालने के बाद ये जो हमारा GEOTHERMAL रिजर्वायर है वहाँ तक पहुँच जाते हैं। तो वहाँ पे उस क्षेत्र में यूज करते हैं और उसके सहयोग से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाता है जो बहुत ही लाभदायक होती है। तो चलिए हम इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में समझते हैं कि GEOTHERMAL ENERGY को आखिर में किस तरह से बनाया जाता है प्लांट को और जिसके सहयोग से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाता है। तो आपके सामने जो डायग्राम नजर आ रहा है ये GEOTHERMAL ENERGY को उत्पन्न करने का ये एक तरह का प्रोसेस है। जो हम पावर प्लांट का हम बात करेंगे वो पावर प्लांट क्या है, बाइनरी साइकिल पावर प्लांट है जिसके सहयोग से हम इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करेंगे। तो सबसे पहले क्या होती है, जैसे कि आपके सामने जो नजर आ रही है यहाँ पे सबसे अंदर में मैग्मा होती है, उसके ऊपर में हीट सरफेस, और जस्ट इसके ऊपर में यहाँ पर चट्टान होती है और जहाँ पे पानी होती है जो यहाँ पे अंदर में हीट सरफेस जब पड़ती है तो ये भाप के फॉर्म में बन जाती है, एक तरह की स्टीम बन जाती है और यहाँ पे हमारा है अर्थ का सरफेस। अब क्या करते हैं कि हम ये पावर प्लांट को बैठाने के लिए इसके अंदर कम से कम दो से पाँच किलोमीटर इसके अंदर हम एक प्रोडक्शन वेल का उपयोग करते हैं, मीन्स एक तरह का कुआँ बनाते हैं जो कम से कम बहुत अंदर तक होती है बोरवेल के सहयोग से, और इसके अंदर पाइप को डालते हैं। ये इसकी पाइप है, ठीक है, मीन्स प्रोडक्शन वेल इसे हम कहेंगे, जिसके अंदर पाइप को डाले हैं। और कम, ये पाइप कम से कम हाइड्रोथर्मल रिजर्वायर तक पहुंचनी चाहिए, जिसे हम लोग GEOTHERMAL रिजर्वायर भी कह सकते हैं, जहां पे स्टीम का निर्माण होता है बहुत गर्म भाप का और बहुत तेज़ी से निकलती है, ठीक है। जस्ट इसके ऊपर हम भाल का यूज करते हैं, यहाँ भाल का यूज किया जाता है और इसके बाद इसे हम कनेक्ट करते हैं का जो हमारे यहाँ से निकलती है एक तरह का hot geothermal fluid steam, means एक तरह का ऐसी पाइप होती है जहाँ से हम लोग हॉट GEOTHERMAL फ्लूइड यहाँ से भेजते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम यूज करते हैं एक तरह का हीट एक्सचेंज सरफेस का, और जस्ट इसके बगल में यहाँ पे एक रिटर्न पाइप का यूज करते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं इंजेक्शन वेल। और पाइप के सहयोग से ये अंदर वापस उतना ही किलोमीटर अंदर हम गड्ढा करते हैं पाइप के सहयोग से, और यहाँ पे लगाते हैं भाल। ये जो मेरा कूलिंग स्टीम है, ये जो इंजेक्शन वेल के सहयोग से वापस हमारा वही सरफेस पे जाएगा जो अंदर में फिर से उतना ही हमारा भाप को बनाएगा। इसी कारण यहाँ पे हम लोग एक तरह का इंजेक्शन वेल का यूज किया जाता है, मीन्स एक तरह का रिटर्न इंजेक्शन वेल भी इसे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से हमारा कूलिंग स्टीम, ठंडा स्टीम इसके पाइप के सहयोग से वापस उसी सरफेस पे जाती है, ठीक है। और जस्ट इसके ऊपर हम यहाँ पे एक पाइप का कनेक्ट करते हैं, ये मेरा हीट एक्सचेंज सरफेस में, और यहाँ से पाइप कनेक्ट करने के बाद ये मेरी पाइप है, ऐसे कनेक्ट करते हैं टरबाइन के सहयोग से, ये मेरी टरबाइन हो गई।
और इसके बाद हम यहाँ पर शाफ्ट के सहयोग से कनेक्ट करते हैं जनरेटर को। ये शाफ्ट है, ये जनरेटर है। ये जनरेटर में यहाँ पर दो गो हम वायर को निकालते हैं और ये वायर से हम सहयोग से जहाँ इलेक्ट्रिसिटी हमारा प्रोड्यूस होती है वहाँ पे उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो नज़र आ रही है जो टरबाइन, यहाँ से जो भी यहाँ पे स्टीम हमारे ठंडा होकर वाटर के फॉर्म में आएगी तो ये वापस हमारा एक तरह का पाइप कनेक्ट है, ये पाइप हमारा, और पाइप के सहयोग से नीचे भी पाइप है, यहाँ कंडेंसर का यूज करते हैं। मीन्स जो भी स्टीम है यहाँ पे मतलब कोल्ड वाटर में आएगी यहाँ पर ठंडा होके और वापस हमें हीट एक्सचेंज सरफेस में भेजेंगे, इसे वापस गर्म करके वापस टरबाइन को भेज देगी, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे हम कंडेंसर का यूज करते हैं, एक तरह का कंडेंसर है, यहाँ पर पाइप का यूज किया था। तो इस तरह से पूरी इसकी कंस्ट्रक्शन होती है तैयार। अब हम इसका समझते हैं क्या वर्किंग के बारे में कि GEOTHERMAL ENERGY का किस तरह से वर्किंग करते हैं, आखिर में किस तरह से भूतापीय ऊर्जा का सहयोग से हम इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं। सबसे पहले क्या होती है, जैसे कि ये मेरा पाइप है जिसे हम लोग प्रोडक्शन वेल बोलते हैं, जिसे हम लोग कनेक्ट किए हैं हाइड्रोथर्मल रिजर्वायर में। तो यहाँ से सहयोग से हाई प्रेशर के साथ स्टीम यहाँ बन के जब प्रेशर के साथ जाती है पाइप के सहयोग से तो ये ऊपर जाती है। हम यहाँ वाल्व को यहाँ करते हैं ऑन, यहाँ वाल्व जैसे ऑन होती है तो ये जाती है हमारी स्टीम, एक तरह हॉट GEOTHERMAL फ्लूइड इसे बोल सकते हैं या फिर इसे स्टीम बोल सकते हैं, एक तरह का स्टीम होती है जो हाई प्रेशर के साथ जाती है। और जाते ही साथ क्या होती है, काफ़ी जो उसकी पाइप काफ़ी लंबी होती है जो कम से कम दो से पाँच किलोमीटर होती है, जिसके कारण कभी कभी क्या होती है स्टीम यहाँ पर पहुँच तो जाती है लेकिन कुछ हद तक स्टीम यहाँ पर ठंडी हो जाती है, जिसके सहयोग से हम यहाँ पे हीट एक्सचेंज सर्वे का यूज किया जाता है। जो ये जो स्टीम हमारा है जो थोड़ी थोड़ी ठंडी हो जाती है और तो उसी वापस इसे स्टीम के फॉर्म में लाती है और वापस इसे जो ये नज़र आ रही है आपके सामने जो टरबाइन का जो पाइप लगे इसमें चली जाती है, यहाँ पे चली जाती है। और कभी कभी क्या होती है कुछ यहाँ पे जो मेरा स्टीम है यहाँ पे ज़्यादा कूल हो जाते हैं जो वापस ये लिक्विड के फॉर्म में आने के बाद यहाँ वाल्व को करते हैं ऑन, तो ये जो मेरा इंजेक्शन वेल के पाइप के सहयोग से वापस हमारा ये अंदर चला जाता है जहाँ पे GEOTHERMAL रिजर्वायर का यूज है, ठीक है, यहाँ पे चली जाती है। यहाँ पे हाई प्रेशर साथ आई है हमारा प्रोडक्शन वेल के सहयोग से उसे और भी ज़्यादा गर्म कर दिया जाता है हीट एक्सचेंज सरफेस के सहयोग से। और इसी जैसे ही ऊपर की ओर स्टीम बन के जाती है तो ये जो ऊपर में पाइप है जो टरबाइन का पाइप है तो इसमें चली जाती है। जैसे ही इसमें जाएगी तो ये क्या करेगी, इसे एब्जॉर्ब करने के बाद इसे स्टीम को ऊपर की ओर भेज देगी। स्टीम जैसे ही ऊपर जाएगी तो यहाँ हाई प्रेशर से जाएगी और जो टरबाइन का जो वेन लगी हुई है उसे पंखी में स्ट्राइक करेगी, स्ट्राइक करेगी और हमारा वेन इसको घुमाने लगे। देख सकते हैं किस तरह से वहाँ पर वेन हमारा घूमने लगती है। और इसी साथ कनेक्ट किए हैं शाफ्ट के सहयोग से जनरेटर, तो ये ये जो घूमती है तो इसकी शाफ्ट भी यहाँ पर रोटेशन करती है इसकी वेन के सहयोग से। जनरेटर का शाफ्ट भी तो जनरेटर भी यहाँ पर रोटेशन करने लगता है। और जैसे ही जनरेटर का शाफ्ट यहाँ रोटेशन करता है और जनरेटर रोटेशन करता है तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रिसिटी को यहाँ पे उत्पन्न होने लगती है। और जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न होती है तो हमारा जो बल्ब है यहाँ पे यहाँ पे जलना स्टार्ट हो जाती है। और ये जो एनर्जी निकलती है इसे हम कहीं भी यूज कर सकते हैं GEOTHERMAL ENERGY को, जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी का उत्पन्न हो रही है, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ बहुत देर के बाद चलने के बाद यहाँ जो टरबाइन है यहाँ से जो लिक्विड के फॉर्म में आ जाती है इसकी भाप जो इसकी स्टीम है, तो यहाँ पर वापस पाइप के सहयोग से ये कंडेंसर में यहाँ पे जाके जमा हो जाती है। स्टार्टिंग में ये स्टीम जाती है थोड़ी सी यहाँ पर गर्म होती है और थोड़ी देर के बाद ये कंडेंसर में यहाँ पर ठंडे हो जाने के बाद वापस इसे पाइप के थ्रू यहाँ पर भेज दिया जाता है हीट एक्सचेंज सरफेस में, वापस इसे वहाँ पे हीट करके इसे स्टीम के फॉर्म में बना दिया जाता है और वापस ये एक्स्ट्रा सिस्टम यहाँ पर साइकिल प्रोसेसिंग चलते रहता है और हमें इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे जनरेट होती रहती है। तो इस तरह से GEOTHERMAL ENERGY यहाँ पे वर्क करता है। मीन्स वेल प्रोडक्शन के सहयोग से यहाँ पे स्टीम को लेता है हीट एक्सचेंज सरफेस से वापस से वापस हमारे टरबाइन के पाइप में डालता है, टरबाइन को रोटेशन कराता है और जनरेटर को भी रोटेशन करता है जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, ठीक है। जहाँ कुछ कुछ लिक्विड बच जाते हैं वापस कंडेंसर में डाल के उसे वापस हीट एक्सचेंज सरफेस वापस इसे टरबाइन में भेज दिया जाता है और जो टरबाइन को घुमाता है फिर से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। तो इसी कारण इसे हम लोग बाइनरी साइकिल पावर प्लांट कहा जाता है। मीन्स इस साइकिल कंटिन्यू से चलती रहती है और हमें इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे जनरेट होती रहती है, ठीक है। कुछ यहाँ पे जो हमारी स्टीम ज़्यादा ठंडी हो जाती है तो ये क्या करती है, यहाँ पे जो नजर आ रही है इंजेक्शन वेल के सहयोग से इसे रिटर्न वाल्व को खोलने के बाद इसे अंदर की ओर भेज दिया जाता है, जहाँ जहाँ पे GEOTHERMAL रिजर्वायर होती है वहाँ पर वापस ये उसी तरह से यहाँ पर गर्म होती है हीट सरफेस के सहयोग से, जो अंदर में मैग्मा है उसके सहयोग से, और वापस ये सिस्टम चलते रहती है और यहाँ पे इस तरह से कंटिन्यू हमें इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे उत्पन्न होती रहती है। तो इस तरह से GEOTHERMAL ENERGY यहाँ पे वर्क करता है। मुझे आशा है कि GEOTHERMAL ENERGY के बारे में बढ़िया तरीके से समझ चुके होंगे। मैग्मा को ठंडा करने के लिए कम से कम मिलियन वर्ष भी लग सकते हैं, तब जाके हो सकती है ठंडा। नहीं तो कंटिन्यू ये GEOTHERMAL ENERGY यहाँ पे एनर्जी को इस तरह से प्रोड्यूस करती रहेगी हमें और इसके सहयोग से इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे जनरेट करते रहेंगे। तो वीडियो देखने का thank you, और चैनल में नहीं आए तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और वीडियो को कर दीजिए लाइक। धन्यवाद।